Supreme court ने 2002 के गुजरात मामले पर PM Modi पर बनी बीबीसी की डॉक्यूमेंट्री को बैन के फैसले को चुनौती देने वाली याचिकाओं पर आज सुनवाई की है। न्यायमूर्ति संजीव खन्ना और न्यायमूर्ति एम एम शाह की पीठ ने वरिष्ठ पत्रकार एन एम राम और तृणमूल कांग्रेस की सांसद महुआ मोइत्रा और अधिवक्ता प्रशांत भूषण की दायर याचिकाओं पर सुनवाई करते हुए केंद्र को नोटिस जारी किया है। और क्या कुछ हुआ Supreme Court में, देखते हैं ये रिपोर्ट। 2002 के गुजरात मामले में PM Modi फंसते नजर आ रहे हैं। BBC Documentary पर बैन के खिलाफ याचिकाओं पर आज Supreme Court में सुनवाई हुई। इस दौरान Supreme Court ने नोटिस जारी कर केंद्र सरकार से जवाब मांगा है। केंद्र को इस मामले में तीन महीने में जवाब देना है। इस मामले में अगली सुनवाई अप्रैल में होगी। बीबीसी की डॉक्यूमेंट्री पर रोक के मामले में कोर्ट ने आज एन एम राम, महुआ मोइत्रा, प्रशांत भूषण और एम एल शर्मा की याचिकाओं पर मोदी सरकार को नोटिस जारी किया। जस्टिस संजीव खन्ना और एम एम सुंदरेश की पीठ ने इस मामले की सुनवाई की। इस दौरान याचिकाकर्ताओं की ओर से पेश हुए वरिष्ठ वकील सी यू सिंह ने TWITTER से लिंक हटाए जाने का हवाला दिया, जिस पर कोर्ट ने कहा, हम सरकार से इससे जुड़े आदेश की फाइल मांग रहे हैं। जस्टिस संजीव खन्ना ने याचिकाकर्ताओं के वकील से सवाल किया कि आप इसके लिए हाईकोर्ट क्यों नहीं गए। कोर्ट को सीयू सिंह ने बताया कि सरकार को इस तरह की शक्ति देने वाले कानून को चुनौती Supreme Court में लंबित है। इस पर पीठ ने कहा, ठीक है, हम नोटिस जारी कर रहे हैं, अप्रैल में सुनवाई होगी। एम एल शर्मा की याचिका पर भी नोटिस जारी कर Supreme Court अप्रैल में सुनवाई करेगा। आपको बता दें कि इक्कीस जनवरी को मोदी सरकार ने BBC documentary India the Modi question को देश में बैन कर दिया था। हालांकि कई शिक्षण संस्थानों में छात्र संगठनों ने डॉक्यूमेंट्री के प्रदर्शन को लेकर हंगामा किया, जिस पर विवाद पैदा हो गया था। अब देखना होगा BBC Documentary पर बैन को लेकर मोदी सरकार कोर्ट में क्या जवाब दाखिल करती है। db live की रिपोर्ट।